नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे PTET counselling के लिए अंतिम मौका दिया जा रहा है। जो भी अभ्यर्थी रह गए थे या जिनके डॉक्यूमेंट करेक्ट नहीं थे या जो काउंसलिंग नहीं करवा पाए थे, किसी वजह से एडमिशन नहीं हो पाया था, तो उनके लिए एक अंतिम मौका दिया जा रहा है। और ये मौका दिया जा रहा है बीए बीएससी चार वर्ष वालों के लिए। तो दोस्तों हम उसी के बारे में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। जो भी आपके डाउट्स हैं वो सारे डाउट्स इस वीडियो के माध्यम से आपके सारे क्लियर हो जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आप ये वीडियो शुरू से अंत तक ज़रूर देखिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों BA BSc BEd four years के लिए एक अभी नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसमें जो विद्यार्थी किसी कारणवश रह गए थे या काउंसलिंग नहीं करवा पाए थे और जो विद्यार्थी वेटिंग लिस्ट का कर रहे थे कि वेटिंग लिस्ट कब आएगी, तो उन सभी का अभी वेबसाइट पे एक नोटिफिकेशन जारी किया गया अभी हाल ही में। तो उसमें जो नोटिफिकेशन है उसमें आप जो भी करेक्शन करवाना है आपको वो करेक्शन का एक अंतिम मौका दिया जा रहा है। अगर आप डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करवा पाए तो उसका भी आपको मौका दिया जा रहा है। और इसके अलावा आप काउंसलिंग भी करवा सकते हैं। अगर जो अभ्यर्थी जिनके अच्छे नंबर आए थे और किसी कारणवश वो काउंसलिंग नहीं करवा पाए थे तो वो पाँच हज़ार रुपये जमा करवा के वो काउंसलिंग भी करवा सकते हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं। जैसे ही PTET की वेबसाइट ओपन करते हैं तो इस पर बीए बीएड और बीएससी बीएड 2020 चार ईयर्स वाले पे क्लिक करते हैं तो इस पर एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है जिसमें लिखा हुआ है बीए बीएड एंड बीएससी बीएड 2020 अभ्यर्थियों के लिए अंतिम अवसर। ये एक अभी हाल ही में है, एक नया नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तो इस नोटिफिकेशन में क्या दिया गया है दोस्तों वो देखते हैं। इस नोटिफिकेशन में दिया गया है कि बीए बीएड एवं बीएससी बीएड चार वर्षीय पाठ्यक्रम में प्रवेश से वंचित रहे अभ्यर्थियों को एक अंतिम अवसर दिया जा रहा है और ये अंतिम अवसर 21/12/2020 तक है। मतलब 21/12/2020 तक आपको जो भी कुछ भी करवाना है या काउंसलिंग करवानी है या फीस जमा करवानी है वो सारा सब कुछ ये करवा सकते हैं। तो ये डूंगर कॉलेज महाविद्यालय बीकानेर द्वारा ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इसमें कहा गया है कि बीकानेर 19 दिसंबर 2020 राजस्थान के समस्त राजकीय एवं निजी four years four years BEd महाविद्यालय में अब तक विभिन्न कारणों से प्रवेश से वंचित रहे अथवा ऐसे अभ्यर्थी जो कैटेगरी, सब कैटेगरी एवं जेंडर के करेक्शन के कारण प्रवेश से वंचित रह गए थे अथवा रजिस्ट्रेशन शुल्क पाँच हज़ार जमा करवा नहीं पाने के कारण काउंसलिंग में भाग नहीं ले पाए थे, ऐसे सभी विद्यार्थियों के हितों को ध्यान में रखते हुए इन्हें एक अंतिम अवसर प्रदान किया जा रहा है। मतलब कि जो काउंसलिंग नहीं करवा पाए थे उनको भी एक अंतिम मौका दिया जा रहा है और जो कैटेगरी या जेंडर में करेक्शन नहीं करवा पाए थे उनको भी दिया जा रहा है, या अपलोड अपने डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करवा पाए थे इस वजह से वो एडमिशन से वंचित रह गए थे, तो उनको भी ये एक अंतिम मौका दिया जा रहा है। ऐसे अभ्यर्थी PTET 2020 की अधिकृत वेबसाइट PTETDCB 2020.com पर ऑनलाइन उपरोक्त त्रुटि संशोधन कर सकते हैं। जो भी आपके डॉक्यूमेंट में जो त्रुटि है वो करवा सकते हैं अभी भी, और वे महाविद्यालय का विकल्प दिनांक 21/12/2020 तक भर भी सकते हैं, विकल्प भी भर सकते हैं, न्यू बिल्कुल फ्रेश काउंसलिंग करवा सकते हैं और उनकी वेटिंग लिस्ट भी आगे जारी की जाएगी, उनको अपवर्ड मूवमेंट का भी विकल्प दिया जाएगा। तो ये एक अंतिम अवसर दिया जा रहा है जो अभ्यर्थी रह गए थे 4 इयर्स में जिनकी काउंसलिंग नहीं हो पाई थी, तो उनके लिए एक सुनहरा मौका दिया जा रहा है, तो वो आप करवा सकते हैं। और जिनको, जिनके डॉक्यूमेंट्स में दिक्कत थी, बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे पिछले वीडियोस में कि जिन्होंने 5000 रुपये जमा करवा दिए हैं और 22,000 भी जमा करवा दिए, काउंसलिंग में उनको कॉलेज अलॉटमेंट हो गई थी और 22,000 जमा करवाने के बाद में उनके डॉक्यूमेंट्स में कुछ करेक्शन था, करवाना था, तो उस वजह से वो कॉलेज में एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं, कॉलेज वाले उनको एडमिशन नहीं दे रहे। तो अब उनके पास एक बार दोबारा मौका है कि वो अपने बिल्कुल सही से डॉक्यूमेंट अपलोड करके कॉलेज से कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये दोस्तों अभी ये Latest Update आई है, उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। और इसके अलावा यही बिल्कुल सेम प्रोसेस ही 2 इयर्स बीएड वालों के लिए भी होगा। तो अगर 2 इयर्स बीएड वालों के लिए भी अगर किसी तरह कोई अपडेट आती है तो उसकी भी जानकारी आपको हमारे चैनल पे वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड की जाएगी। तो आप निश्चित रहिए, अगर किसी भी तरह की कोई भी आपको डाउट है या कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप comment के माध्यम से पूछ सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। आप अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत।